नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। बिना कोरोना टेस्ट के किसी को Haridwar में एंट्री नहीं मिलेगी। टेस्टिंग पूरी तरह से हर किसी की होगी। सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ध्यान रखा जाएगा। ये सभी दावे उत्तराखंड सरकार की तरफ से किए गए थे, लेकिन Kumbh Mela खत्म होते होते एक मेले में आए लोग कोरोना के सुपर स्प्रेडर बन गए थे। ना तो टेस्टिंग हुई और ना ही सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा गया। ये हम नहीं कह रहे, बल्कि ये कुंभ मेले में कोरोना टेस्टिंग को लेकर हुआ बड़ा फर्जीवाड़ा बता रहा है। कुंभ मेले के दौरान Haridwar आने वाले श्रद्धालुओं की कोरोना जांच में गड़बड़ी की बात सामने आ रही है। आईसीएमआर के निर्देश पर Haridwar के जिलाधिकारी ने कोरोना टेस्ट में गड़बड़ी की जांच के लिए अधिकारियों की समिति बना दी है। मामला Haridwar कुंभ मेले के दौरान कोरोना टेस्ट कर रही प्राइवेट लैब से जुड़ा हुआ है। स्वास्थ्य विभाग की प्रारंभिक जांच में सामने आया है कि एक निजी लैब ने टेस्ट की संख्या ज्यादा दिखाने के लिए फर्जी आधार कार्ड जमा कर कर टेस्ट किए गए और इन सभी टेस्ट में लोगों को कोरोना नेगेटिव भी बताया गया। वहीं अब इस मामले में Haridwar जिलाधिकारी जांच के बाद अनियमितताएं पाए जाने पर कठोर कार्रवाई की बात कह रहे हैं। लेकिन क्या कार्रवाई की बात कहने से सब ठीक हो जाएगा? क्या कार्रवाई की बात कहने से जिन लोगों की जान चली गई वो लोग क्या वापस आ जाएंगे? आपको बता दें कि Kumbh Mela 2021 के दौरान Haridwar आने वाले श्रद्धालुओं की एक प्राइवेट लैब द्वारा जांच की गई थी और कोरोना जांच अब सवालों के घेरे में आ गई है। दरअसल प्राइवेट लैब द्वारा फर्जी तरीके से श्रद्धालुओं की जांच कर कुंभ मेले में प्रशासन को लाखों रुपए का चूना लगाने की कोशिश की गई है। इस प्राइवेट लैब में एक ही फोन नंबर पर कई श्रद्धालुओं की जांच रिपोर्ट में डाला गया है। कई जांच रिपोर्ट में एक ही आधार कार्ड का इस्तेमाल किया गया है। वहीं एक ही घर से सैकड़ों लोगों की जांच का मामला भी सामने आया है, जो कि असंभव सा लगता है। वहीं पंजाब के एक युवक को Haridwar से प्राइवेट लैब ने कोरोना की जांच रिपोर्ट भेज दी, जबकि युवक तो Haridwar कुंभ मेले में शिरकत करने भी पहुंचा ही नहीं था। युवक ने इस मामले की शिकायत आईसीएमआर से की, जिसके बाद आईसीएमआर ने जांच के निर्देश जारी कर दिए हैं। इस पूरे प्रकरण पर कुंभ के दौरान कुंभ मेला अधिकारी स्वास्थ्य का कार्यभार संभालने वाले डॉक्टर सेंगर का कहना है कि कुंभ मेले के दौरान प्राइवेट लैब पैनलबद्ध थी और सीएमओ और कुंभ मेले स्वास्थ्य विभाग की तरफ से इसमें जांच में सामने आया है कि किसी लैब द्वारा गलत डेटा उपलब्ध कराया गया है और इस पूरे मामले में विभाग द्वारा जांच भी की जा रही है।
देखिए, अभी जो काफ़ी लैब हैं इसमें पैनल थी सीएमओ साहब की तरफ से भी और स्वास्थ्य विभाग जो Kumbh Mela का था उसकी तरफ से भी, दोनों तरफ से जांच की गई है। ऐसा संज्ञान में आया है कि ऐसी कोई आ, किसी ने गलत डाटा इसमें फीड किया है, उसकी जांच की जा रही है। सीडीओ साहब की अध्यक्षता में ऐसे कमेटी बनी, उसकी जांच की जा रही है और जांच के बाद ही सही तथ्य सामने आएंगे। और उन्होंने अगर गलत रिपोर्टिंग की है तो उन पर जो नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी और उनका पेमेंट भी नहीं किया जाएगा। देखिए, दो जगह से जांच हुई, सीएमओ के यहाँ से भी हुई है और हमारे यहाँ से भी हुई है। हमारे यहाँ से लगभग दो लाख इक्यावन हज़ार जाँचें हुई थी।
वहीं जब इस पूरे मामले में सीएमओ से बात की गई तो वो इस मामले में जांच का हवाला देकर सवालों से पल्ला झाड़ते हुए नजर आए। उनका सिर्फ इतना ही कहना है कि जो भी कमी है वो जांच में निकलकर सामने आएगी और इन मामले में अभी कुछ नहीं बोल सकता हूं।
देखना पड़ेगा कि कितनी हुई है, उसकी जांच चल रही है, इसीलिए उस संबंध में अभी कुछ भी बोलना मेरे लिए ठीक नहीं है। नहीं, हमारे यहाँ से भी चल रही थी, लेकिन अभी हम मेरा कुछ भी बोलना ना, उसमें जांच हो रही है तो जांच के हिसाब से जो भी आएगा तो कुछ बोलना ठीक नहीं है। अगर ऐसा कहीं भी गलत हुआ है ना तो उसमें आ जाएगा।
कुंभ मेले के दौरान Haridwar आने वाले श्रद्धालुओं की कोरोना संक्रमण की जांच में होने वाले घोटाले के प्रकरण पर Haridwar के जिला अधिकारी सी रविशंकर का कहना है कि कुंभ मेले के दौरान कई प्राइवेट लैब द्वारा Haridwar में श्रद्धालुओं की कोरोना जांच की गई थी। इनमें से एक प्राइवेट लैब पर अनियमितताएं बरतने के आरोप लगे हैं, पर इस मामले में उच्च स्तरीय जांच के लिए एक समिति का गठन कर दिया गया है।
इसमें एक Kumbh Mela के दौरान विभिन्न प्राइवेट लैब्स के माध्यम से जो टेस्टिंग किया जाता था, उसमें से किसी एक लैब ने कुछ अनियमितताएं किए करके एक आरोप आया है। उस प्रकरण में जो है जांच करने के लिए एक उच्च स्तरीय जांच समिति गठित कर दिया है। इसमें मुख्य विकास अधिकारी और वरिष्ठ कोषाधिकारी और जिला विकास अधिकारी, तीन लोगों का इसमें कमेटी है। वो जो है अभी जांच करने का अभी शुरू किए हैं। जांच पूरा होने के बाद जो है यदि इसमें कोई अनियमितता पाई जाएगी, उसमें जो है सख्ती से सख्ती कार्रवाई करेंगे।
कुंभ मेले से कोरोना फैलने की बात को लेकर काफी हो हल्ला हुआ था, मगर जिस तरह से कोरोना जांच में गड़बड़ी सामने आई है उसने स्वास्थ्य विभाग पर सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। लेकिन एक सवाल ये भी है कि क्या सिर्फ कार्रवाई की बात कह देने से सब कुछ ठीक हो जाएगा? क्या कार्रवाई की बात कहने से जिन लोगों की जान चली गई है वो वापस आ जाएंगे? वहीं अब देखना होगा कि जिला अधिकारी ने जो टीम बनाई है वो टीम किस तरह से जांच करती है और इसमें जो दोषी होता है उस पर कार्रवाई होती है या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.